वन विभाग उत्तर प्रदेश नैनीताल कार्यालय के श्री पूरन चंद्र जोशी एक बार भूमि आधार आश्रम में बाबा की सेवा में लगातार पंद्रह दिन लगे रहे। इस दौरान आपने न अपने घर की चिंता की और न कार्यालय की। आपकी पत्नी इनकी इस लंबी अनुपस्थिति से परेशान रही। कुछ लोगों ने उन्हें सुझाया कि जोशी जी का विचार संभवत साधु बनने का है, इसलिए उन्हें समय पर घर वालों को खबर करनी चाहिए ताकि वे आकर उनको समझावें। आपकी पत्नी को विश्वास नहीं हुआ कि उनके पतिदेव साधु बन सकते हैं और घर वालों को वे अकारण परेशान नहीं करना चाहती थी। इतने पर भी उनके मन में चिंता घर कर गई। दूसरे ही दिन महाराज भूमि आधार से इनके घर आ गए और कहने लगे, तू सोच रही थी कि तेरा पति साधु बन जाएगा तो क्यों परेशान होती है? अगर वह साधु बन सकता तो हम तुझे आनंदमयी बना देते।